डुंगरपुर की ग्राम पंचायत मातु गावणपाल का एक ऐसा मामला सामने आया जिसमें बड़े इस्तर पर सडक निर्मान में लापरवाई और लिपापोती की गई है इस काम में कई न कई ब्रश्टाचार की बू भी आ रही है दरसल पंचायत के वाड नमबर छे पर दूलेशवर पिता हुर्मा के गर से गीरा के गर तक सडक का निर्मान करना बताया गया और यहां हुए काम का रिंग बोल के नाम से सबी कारिगरों को भुकतान भी कर दिया गया इसका पता करने पर सामने आया कि यहां हुए काम के बदले कुल आठ कारीगरों को 53,280 रुपे का भुकतान किया गया है लेकिन मोके पर जाकर देखा गया तो किसी भी तरह का कारियर नहीं हुआ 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 है इस संबंद में जब सरपंच और सच्ची उस से बात की गई तो उन्होंने इस मामले में किसी भी प्रकार का कोई संतो 여기까지 जवाब नहीं दिया लेकिन इस संबंद में भी किसी प्रकार से कोई भी जवाब नहीं दिया गया ग्रामिनों का आरोप है कि इस काम को लेकर इससे पहले भी उनके द्वारा कई बार विकास अधिकारी और कलेक्टर को ग्यापन दिये गए लेकिन किसी ने भी इस मामले को नहीं देखा और इस मामले पर लीपा पोतिक करने की इस पूरे मामले में मजे की बात तो यह है कि एक साल पहले वाड़ पंच का निदन हो गया था जिसके बाद यह पद एक साल से रिक्त पड़ा हुआ है ग्रामिनों का यहाँ आरोप है कि अभी तक घाउं में वाड़ पंच के चुनाव भी नहीं खराएगे साथ ही ग्रामिनों की शिकायत भी है कि हर समय काम से जाने पर पंचायत बहुन बन मिलता है जब कोई ग्रामिन अपने काम के लिए पंचायद बहुन में पहुंशते हैं तो सरपंच पती आम लोगों को अपने डुंगरपूर वाले मकान पर बुलाता है जहां हर ग्रामिन का जाना संभव नहीं है कोई लगा है तो यह कारीगर लगा करें प्रेमेंट उठाया है 26,640 रुपेद कारीगर लागे कोई कारीगर ने को रेति निया के सिमीट ने को पत्तर ने कोई गाड़ी घुडा गया है ऐसा पहले पूराना अच्छा तो यह रोड यहां तक ही आके अन्ड हो रहा हूं वास य इतना तक किया उसका आगे यह जड़िया वड़िया सारा यही हो सब कोई ने गया आगे तो